नमश्कार, बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है खराब जीवन शेली और असंतुलित खान पान ने मोटापे की समस्या को भढ़ा दिया है मोटापे को कई तरहे की यानि गंबीर बिमारियों का भी कारक माना जाता है इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए लोग तरहे तरहे की उपायों को प्रियोग मिलाते हैं लेकिन कम ही लोग को इसमें सफलता मिल पाती है दुनिया भर में मोटापे की तेजी से भरती समस्या को देखते हुए वेग्यानिकों ने खास डिवाइस का निर्मार किया है दावा किया जा रहा है कि वजन को तेजी से घटाने में ये डिवाइस काफी मददगार साबित हो सकती है दुनिया के पहले वजन घटाने वाले उपकरण का निर्मार किया गया है निर्माताओं का दावा है कि ये लोगों की लाइफस्टेल में ऐसे बदलाव ला सकती है जिससे उनका मोटापा आसानी से कम हो सकता है असल में ये खास तरह का डिवाइस मूँ को पूरी तरह से खुलने नहीं देता है जिसके कारण लोगों को फास्ट फूड और कई तरह के अन्य भोजन को खाने में दिक्कत हो सकती है ऐसी स्थिती में लिक्विड डाइट यानि की तरल पदार्थ के सेवन पर मजबूर होना पड़ता है जो वजन कम करने में सायक होता है तो आईए जानते हैं इस डिवाइस के बारे में रिपोर्ट्स के मुताबिक इस डिवाइस को पहनने वाले व्यक्ति के खान-पान की आदतों में आसानी से बदलाब लाया जा सकता है इसे पहनने से लोगों को लोग कैलरी वाले आहर के सेवन की आदत हो जाती है जिसे वजन कम करने के लिए आधर्ष माना जाता है भारती डॉक्टरों और विशेशग्यों के मताबिक इस तरह के उपकरण का इस्तमाल हिर्दे पर असमान दबाव का कारण भी बन सकता है इसके लावा कई हिर्दे रोग्यों को तरल पदार्थ के सेवन से रोका जाता है जबकि ये डिवाईस तरल पदार्थ का सेवन भड़ा देता है इसके अलावा विबिन स्वास्त छेतरों से जुड़े डॉक्टरों ने भी कई तरह से इस डिवाइस के इस्तिमाल को आस्युकार किया है तो चलिए जान लेती हैं ये डिवाइस काम कैसे करती है रिपोर्ट्स के मताबिक डेंटल स्रेम डाइट कंट्रोल नामक इस चुम्बक अधारित उपकरण को दातों के बीच सेट किया जाता है जो मूँ को 2 mm से अधिक चोड़ा खुलने से रोकती है ये उपकरण पहनने वाले व्यक्ति को तरलाहर के सेवन पर मजबूर कर देती है हलकि इसको पहन कर बोलने या सांस लेने में कोई समस्या नहीं होती है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही इसी तरी की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहे बोल स्काय के साथ